Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे आम माखा। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे मैंने कच्चा आम लिया है दो, और कुछ हरी मिर्च और कुछ नींबू के पत्ते लिए हैं। तो चलिए तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले हम आम को छीलेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड, एक चाकू की मदद से हमने आम को अच्छे से छील लिया है और अभी हम इसको कद्दूकस करेंगे। तो देखिए एक कद्दूकस भी लिया है हमने, तो इसमें आम को हम कद्दूकस करेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड, कद्दूकस हमने कर लिया है तीनों आम को। तो अभी हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड, नमक डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा सा चीनी भी डालेंगे क्योंकि आम बहुत ही ज़्यादा खट्टा होता है, तो उसमें खट्टा मीठा दोनों का फ्लेवर आएगा, इसीलिए थोड़ा सा मीठा भी डाल देंगे। और जो नींबू के पत्ते लिए थे हमने, वो ही नींबू के पत्ते को थोड़ा सा बीच में से फाड़ के डाल देंगे और फिर हरी मिर्च को भी डालेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड, हरी मिर्च भी हमने डाल दिया है और हरी मिर्च को हम नमक में तोड़ेंगे अच्छे से और फिर इसके साथ मिलाएंगे। तो फ्रेंड देख सकते हो इस तरीके से हम मिर्च को तोड़ लेंगे और फिर आम के साथ मिलाएंगे। फ्रेंड ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये summer special recipe है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। अगर आपने पहले भी खाया है तो आपको पता होगा, देख के मुंह में पानी आ गया होगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। और ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन करना ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप तुरंत वीडियो को देख सको। तो फ्रेंड देख सकते हो आम माखा बिल्कुल रेडी है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी इसको खाइए और घर में सबको खिलाइए, देखना सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड। तो देख सकते हो फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा खट्टा है और साथ में थोड़ा मीठा भी लगेगा, इसीलिए आप भी इसको ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड। आप चाहो तो इसमें मीठा स्किप कर सकते हो, अगर आपको खट्टा बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो आप मीठा को भी स्किप कर सकते हो। तो फ्रेंड एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि कैसा बना है। तो चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप इस वीडियो को एंजॉय करिए। और फ्रेंड ये summer special recipe है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखना देखना आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।